स्पोर्ट्स से जुड़ी किसी भी अपडेट के लिए स्पोर्ट्स तक को सब्सक्राइब करें और हमारे फेसबुक और इंस्टाग्राम पेज को भी जरूर फॉलो करें।
तो जी कल एक बड़े मुकाबले में मुंबई इंडियंस और रॉयल चैलेंजर्स बैंगलोर ने इस IPL सीजन का आगाज किया, पर आज भी एक बड़ा मुकाबला है, आज भी एक महामुकाबला है और आमने सामने होंगे महेंद्र सिंह धोनी द मेंटोर और Rishabh Pant दी प्रोडिजी, यानी Chennai Super Kings versus Delhi Capitals. दोनों टीम्स कोविड के चलते थोड़े थोड़े हैंडीकैप्ड हैं, क्योंकि हमने देखा है कि Josh Hazlewood Chennai Super Kings से ऑलरेडी उन्होंने इस सीजन से पुल आउट कर लिया। उसके बाद लुंगी एंगिडी भी जो है वो क्वारंटीन सर्व कर रहे हैं, क्योंकि वो साउथ अफ्रीका से लेट आए, उस सीरीज़ में खेल रहे थे पाकिस्तान के अगेंस्ट, तो वो भी क्वारंटीन सर्व कर रहे हैं और अवेलेबल नहीं होंगे इस मैच के लिए। वहीं पे कगिसो रबाडा और एनरिक नॉर्की, जो दिल्ली कैपिटल्स के पिछले सीज़न एक बहुत बड़ी ताकत बनकर निकल कर आए थे, वो भी इस मैच में अवेलेबल नहीं होंगे। तो दोनों टीम्स को ये देखना है कि वो उनके जो अवेलेबल रिसोर्सेज हैं उनका कैसे वो इस्तेमाल करते हैं। श्रेयस अय्यर मिसिंग हैं इस ग्यारह से, इस दिल्ली कैपिटल्स की ग्यारह से। आई थिंक एज कप्तान जो है उन्होंने एक अच्छी परफॉर्मेंस दी थी अपनी टीम को, पिछली बार फाइनलिस्ट थी दिल्ली कैपिटल्स, बट उससे ज़्यादा मुझे लगता है कि वो श्रेयस अय्यर द बैट्समैन को मिस करेगी उस मिडिल ऑर्डर में। पर उनके पास ऑप्शंस क्या हैं? स्टीव स्मिथ जिनको सवा दो करोड़ में दिल्ली कैपिटल्स ने लिया था, अब उनका क्या इस्तेमाल करते, क्या क्या वो कल आपको वन डाउन दिखेंगे जब दिल्ली कैपिटल्स के ओपनर्स पृथ्वी शॉ और शिखर धवन के बाद क्या स्टीव स्मिथ दिखेंगे, क्या वो रोल वो निभा पाएंगे, क्योंकि उनके पास बैटिंग में वो ताकत है। उसके बाद मार्कस स्टोइनिस हैं, उनके पास हेटमायर हैं। अब बॉलिंग उनके पास क्या ऑप्शन है? क्रिस वोक्स एक अच्छा ऑप्शन है जो as an as an allrounder भी अगर आप देखें वो बैटिंग भी कर सकते हैं, तेज़ गति से बॉलिंग भी करते हैं। तो दिल्ली कैपिटल्स मानना चाहेगा कि पिछले सीज़न को आगे कंटिन्यू करना चाहेंगे, फाइनलिस्ट थे। और वहीं अगर चेन्नई सुपर किंग्स की बात करें तो पिछला सीज़न उनका बहुत ही एक ख़राब सीज़न था, ज़्यादातर उस सीज़न में अगर देखें तो वो बॉटम में ही थे, वो आठवें नंबर पे ही थे। हालांकि उन्होंने इवेंचुअली जब फिनिश किया तो वो सातवें नंबर पे थे। सुरेश रैना इस टीम में इस ग्यारह में वापस आ रहे हैं और ग्यारह में के स्क्वाड में वापस आए हैं और होपफुली कल वो ग्यारह में भी आपको आज दिखेंगे इस मैच में। तो वो एक राहत की बात कही जा सकती है। पर उन्होंने कितनी cricket खेली है ये भी आपको पता है, तो क्या वो उसका इस्तेमाल करेंगे पाएंगे। अब चेन्नई सुपर किंग्स की दिक्कत ये हो जाती है कि उनकी जो बल्लेबाजी है, उनकी जो टीम है, उसमें जितने भी प्लेयर्स हैं उन्होंने बहुत ज़्यादा cricket नहीं खेली है। और टीम कॉम्बिनेशन क्या होगा, उन्होंने पिछले सीज़न के बाद इस बार जो एक ऑक्शन हुआ था उसमें अपनी टीम को थोड़े बहुत रीइंफोर्स।
करे हैं, उन्होंने एक मोइन अली को लिया है अच्छे खासे पैसे देके। तो अब ये देखना होगा कि वो मोइन अली का उस 11 में कैसे इस्तेमाल करते हैं, पहले तो जी करते हैं या नहीं करते हैं, और करते हैं तो कैसे करते हैं। और उसी 11 में आपके पास सैम करन भी हैं, उनके पास ओपनर्स कौन है, क्या ऋतुराज गायकवाड़ और फाफ डुप्लेसी आपको ओपन करते हुए दिखेंगे उस 11 में, या फिर आप एक सैम करन को उस ओपनिंग स्लॉट में वापस भेज के एक बार देखना चाहेंगे, या फिर मोइन अली जिन पे उन्होंने पैसे खर्च करे हैं इतने सारे, उनको बोलेंगे जी आप जाइए ओपन कीजिए, आपको हम बैटिंग अपॉर्चुनिटी भी दे रहे हैं ऊपर, एक आउट ऑफ द बॉक्स जिसे बोलते हैं, एक सरप्राइज एलिमेंट भी हो सकता है Moeen Ali as an opener, क्योंकि हमने देखा था कल के मैच में आरसीबी वॉशिंगटन सुंदर और विराट कोहली के साथ उतरी थी। तो ये बड़ा मुकाबला होगा और ये मुकाबला बाय द वे वानखेड़े में है, ये चेन्नई में नहीं है। तो आप ये सोच सकते हैं, ये एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि रन आएंगे। अब ये देखना है कि रन आते हैं तो किसके आते हैं, किस टीम के आते हैं और किस बल्लेबाज के आते हैं। पर आपके लिए अगर आपको चुनना है कि किसके रन आते हैं तो आप देख रहे हैं DAFA news, by the way DAFA news पे अगर आप प्रेडिक्शन नहीं करी है तो कर लीजिए जी, क्योंकि आज के मैच में बहुत सारी चीज़ें हैं। महेंद्र सिंह धोनी किस नंबर पे आएंगे, महेंद्र सिंह धोनी क्या 4 नंबर पे आएंगे, महेंद्र सिंह धोनी क्या 6 नंबर पे आएंगे, 5 पे आएंगे, 7 पे आएंगे, या फिर जैसे हमारे विक्रांत सर बोल रहे हैं कि क्यों ना महेंद्र सिंह धोनी खुद ही ओपन करने आ जाए। प्रिडिक्शन कीजिए। उसके बाद Rishabh Pant की कप्तानी का पहला मैच क्या दिल्ली कैपिटल्स जीत रहा है, कितने रन बनाएंगे Rishabh Pant, कितने रन सुरेश रैना बनाएंगे, और सीएसके के ओपनर्स कौन हो सकते हैं, पृथ्वी शॉ जिन्होंने आग लगाकर आए हैं जो विजय हजारे में, वो क्या करेंगे, शिखर धवन जिनकी खुद की जगह जो इंडियन टीम में है टी ट्वेंटी में स्पेशली थोड़ी डामाडोल है, क्या वो अपना जो करियर है टी ट्वेंटी का, क्या अपना जो एक क्लेम है दोबारा उस स्पॉट के लिए इस सीज़न के बाद वो दोबारा वो क्लेम करेंगे, तो ये सब देखना होगा। पर आप लोगों को DAFA News पे बहुत सारे इनाम हैं, बहुत सारी प्रिडिक्शंस हैं, करते रहना है और स्पोर्ट्स तक को आपको सब, सब्सक्राइब करना है, क्योंकि जी इस सीज़न IPL का मज़ा स्पोर्ट्स तक पर ही आने वाला है। और सब्सक्राइब कीजिए और देखते रहिए बस।
स्पोर्ट्स से जुड़ी किसी भी अपडेट के लिए स्पोर्ट्स तक को सब्सक्राइब करें और हमारे फेसबुक और इंस्टाग्राम पेज को भी जरूर फॉलो करें।